मैं आयोशी कुमारी तक्षा इग्यार्वी वानिजे की छात्रा देर्वी स्कूल की तरफ से आप सभी के समक्ष एक कभीता प्रस्तुत करने जा रही हूँ जिसका शुर्शत है पूम्र की ऐसी की तैसे घर चाहें कैसा भी हो उसके एक कोने में खुल कर हसने की जगा रखना सूरज कितना भी दूर हो उसको घर आने का रास्ता देना कभी कभी चट पर चट कर तारे अवश्य गिनना हो सके तो हाथ बढ़ा कर चांद को छूने की कोशिश करना अगर हो लोगों से मिलना जुनना तो घर के पास परोश चरूर रखना भीगने देना बारिश में उच्छल पूद भी करने देना हो सके तो बच्चों को एक छोटी सी कागज की किस्ती चलानी देना कभी को फुरसर आस्मान भी सापो तो एक पतन आस्मान में चढ़ाना हो सके तो एक छोटा सा पेच भी लगाना घर के सामने रखना एक पेर उस पर गाठे पक्षियों की बाते अवस्य सुनना घर चाहे कैसा भी हो उसके एक कोने में खुलकर हसने की जगा रखना चाहे जिधर से गुजलिए मीठी से हल्चक मचा दीजिए उम्र का हर एक दौर मज़दार है अपनी उम्र का मचा दीजिए जिन्दा दिल रहे जनाम ये चहरे पे उदासी कैसी वक्त तो बीथी रहा है उम्र की ऐसी की तैसी घन्यवा झाल